नमस्कार, आप सबका इस कार्यक्रम में स्वागत है। आज का जो हमारा विषय है वो है गुप्त काल और उनके उत्तराधिकारी। हम बात कर रहे थे प्रभाकर वर्धन की की मृत्यु के पश्चात उसका ज्येष्ठ पुत्र जो था सिंहासन पर बैठा, किंतु बिहार तथा बंगाल के जो शासक थे शशांक, उन द्वारा उसकी निर्मम निर्मम हत्या कर दी गई। सन 606 में लगभग हर्षवर्धन का राज्य राज्याभिषेक हुआ। उस समय हर्षवर्धन मात्र 16 वर्ष का था, तब भी उसने स्वयं को एक महान योद्धा और कुशल प्रशासक सिद्ध किया। हर्षवर्धन का शासनकाल जो है 606 से लेके 647 तक रहा। के जीवन में तथा काल के संबंध में प्रकाश डालने के लिए हमारे पास बहुत सारे मूल्यवान स्रोत हैं। अगर उस समय के हम स्रोत की बात करें तो हमारे पास दरबारी कवि बाणभट्ट द्वारा रचित हर्षचरित तथा चीनी बौद्ध तीर्थयात्री ह्वेंग त्सांग द्वारा यात्रा वृत्तांत सीयू की, जिसमें सन छः सौ उनतीस से लेकर 644 तक भारत की यात्रा की। गद्दी संभालने के पश्चात हम देखते हैं कि हर्षवर्धन ने अपने साम्राज्य को अपनी बहन के साम्राज्य के साथ मिलाकर संयुक्त कर लिया एवं अपनी राजधानी को कन्नौज में ट्रांसफ़र कर दिया। हर्षवर्धन को उत्तर का देव की उपाधि भी दी गई। उसने पंजाब, उत्तर प्रदेश, बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा को संगठित किया। हर्ष अपने साम्राज्य की का जो पताका था दक्षिण में भी फैलाना चाहता था, किंतु नर्मदा नदी के तट पर जो चालुक्य शासक थे पुलकेशिन द्वितीय ने उसे पराजित कर दिया। इस प्रकार नर्मदा नदी उसके साम्राज्य की दक्षिणी सीमा बन गई। हर्षवर्धन की मृत्यु के पश्चात यानी कि सन छह में लगभग में भारत में राजनीतिक अनिश्चितता अनिश्चितता का दौर आरंभ हुआ, जो आठवीं शताब्दी तक चलता रहा, जब उत्तर भारत में गुर्जर, प्रतिहार, राजपूत शासक बड़ी शक्तियों के रूप में उभरे। अब हम बात करेंगे वाकाटका की। भारतीय प्रायद्वीप में वाकाटका एक स्थानीय सत्ता एक स्थानीय सत्ता थे, जिनका साम्राज्य उत्तरी महाराष्ट्र तथा विदर्भ में था। उनका इतिहास ब्राह्मणों को दान दी गई भूमि के लिए जारी किए गए अधिकार पत्रों की सहायता से आ, लिखा जा सकता है। पुनः लिख सकते हैं उनके इतिहास को। शाही वाकाटक वंश के रुद्रसेन द्वितीय का विवाह महान गुप्त वंश के प्रतापी शासक चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री प्रभावती गुप्त के साथ हुआ था। वाकाटक साम्राज्य सांस्कृतिक रूप से महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं, क्योंकि आ, क्योंकि वो जो हैं दक्षिणी दिल्ली दक्षिणी भारत सॉरी दक्षिणी भारत में ब्राह्मणवाद की संस्कृति के विस्तार का माध्यम बना। चालुक्याज की हम बात करें तो दक्कन तथा दक्षिण भारत के इतिहास में चालुक्य वंश वंश ने छठी शताब्दी के प्रारंभ से लेकर 200 वर्ष तक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने पश्चिमी दक्कन में अपने साम्राज्य की स्थापना की तथा वातापी या जो वर्तमान में कर्नाटक में बदामी है को अपनी राजधानी बनाया। पुलकेशिन द्वितीय के शासन काल में साम्राज्य की ख्याति शीघ्रता से शिखर पर पहुँच गई। वह चालुक्य वंश का महान शासक था। उसने अपनी स्थिति को महाराष्ट्र के में सुदृढ़ किया तथा दक्कन के बड़े भूभाग पर विजय प्राप्त की। उसने सन 630 के निकट हर्षवर्धन को पराजित कर दक्षिणा, दक्षिण पथेश्वर अर्थात दक्षिण के देव की उपाधि भी अर्जित की। हालाँकि वह सन वह स्वयं सन छह सौ बयासी में पल्लव शासक नरसिंह वर्मन के हाथों पराजित होकर मारा गया। इसने चालुक्य तथा पल्लवों के मध्य लंबे राजनीतिक संघर्ष के युग को प्रारंभ कर दिया, जो कि 100 वर्षों से अधिक उत्थान एवं पतन के साथ निरंतर चलता रहा। इस संघर्ष पर ब्राह्म सन सेवन फिफ्टी सेवन के निकट लगा, जब उन्हीं के सामंतों राष्ट्रकूट वंश ने उनका तख्ता पलट कर दिया। सांस्कृतिक रूप से दक्कन क्षेत्र में कला तथा स्थापत्य कला की प्रगति के लिए इस युग की अपनी जो है अपनी मतलब स्थापत्य कला की प्रगति के लिए इस युग की अपनी जो है महत्व है, अपना ये जो है महान एक इतिहास में स्थान है। अब हम बात करेंगे पल्लव की। पल्लव वंश ने अपने साम्राज्य दक्षिण आंध्र प्रदेश से ले, लेकर उत्तरी तमिलनाडु तक स्थापित किया। उन्होंने कांची को अपनी राजधानी कांची को अपनी राजधानी बनाया। उनके शासनकाल में कांचा कांची व्यापारिक तथा व्यावसायिक गतिविधियों का महत्वपूर्ण केंद्र था तथा मंदिरों के लिए व्याख्यात नगर बन गया था। महेंद्र वर्मन जिसका शासनकाल जो है 600 से लेकर 630 है तथा नरसिंह वर्मन जिनका शासनकाल जो है 630 से लेकर 668 के है तक है के शासनकाल में पल्लव वंश के साम्राज्य का विस्तार हुआ। अपने शासन के दौरान उनका संघर्ष उत्तर में वातापी के चालुक्य वंश, चोलों के तमिल साम्राज्य तथा दक्षिण में पांड्यों के साथ निरंतर चलता रहा। प्रतापी चोल शासकों द्वारा दक्षिण भारत में उनके शासन का अंत हुआ। सांस्कृतिक रूप से उनका शासनकाल तमिल साहित्य में भक्ति धारा के विकास के लिए एवं दक्षिण भारत में कला तथा स्थापत्य कला के क्षेत्र में द्रविड़ शैली की प्रगति के लिए स्मरणीय रहेगा। उन्हीं के शासनकाल में चेन्नई का दक्षिण क्षेत्र महाबलीपुरम का जो मंदिर के बारे में आपने सुना होगा कि महाबलीपुरम का मंदिर कितना विशाल मंदिर है। मंदिरों की वास्तुकला के महत्वपूर्ण केंद्र के रूप में प्रकट हुआ। महाबलीपुरम का आपने अगर मंदिर देखा हो तो वो एक मतलब रथ है, रथ के ऊपर फॉर्म में बना हुआ है और पत्थर से बना हुआ है, पूरा पत्थर का बना हुआ है। बहुत खूबसूरत मंदिर है। उसकी अपनी एक आ, मतलब अगर उसके वास्तुकला के पर उसमें देखें तो उसकी एक अपना महत्व है। अब हम इनकी बात करेंगे प्रशासन व्यवस्था के बारे में। मौर्य मौर्य युग में राजनीतिक शक्ति राजा के हाथों में केंद्रित थी, किंतु गुप्त प्रशासन संभवतः विकेंद्रित था। इसका तात्पर्य जागीरें थी, यानी कि स्थानीय शासक एवं छोटे मुखिया उनके साम्राज्य के के बड़े हिस्से पर शासन करते थे। प्रतापी गुप्त शासकों ने महाराजाधिराज परमेश्वर जैसी शानदार उपाधियाँ धारण की थी, की हुई थी। इनके दुर्लभ इनके दुर्बल शासकों ने राजा अथवा महाराजा उपाधियों से अपने नाम को अलंकृत किया हुआ था। समानता जन राजपथ वंशानुगत था। प्रशासन का मुख्य बिंदु राजा होता था। राजकुमार मंत्री तथा सलाहकार उसकी सहायता करते थे। राजकुमारों को भी क्षेत्रों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता था। प्रांत मुख्यतः देश, राष्ट्र एवं मुक्त भुक्ति के नाम से जाने जाते थे। उनका प्रधान उपारिक कहलाता था। प्रांत विभिन्न विभिन्न जिलों में विभक्त हुआ हुआ करता था, जिन्हें प्रदेश अथवा विश्व कहा जाता है। विश्व का प्रधान विश्वपति के नाम से जाना जाता था। विश्व भी ग्रामों में विभक्त हुआ करते थे। ग्राम मुख्यतः ग्रामाध्यक्ष कहलाया कर, कहलाता था तथा ग्राम के के वरिष्ठ नागरिकों की सहायता से ग्राम के विषयों की ज़िम्मेदारी निभाता था। गुप्त काल के दौरान कलाकार तथा व्यापारी नगर प्रशासन में सक्रिय भूमिका निभाते थे। मौर्यों की तुलना में गुप्त अधिकारी वर्ग कम बड़ा हुआ करता था। गुप्तों के अधीनस्थ उच्च स्तरीय केंद्रीय अधिकार अधिकारी कुमार अमात्य से संबंधित होते थे। महत्वपूर्ण पदाधिकारी तथा मंत्री सेना, सेनापति सभी इसी स्वयं से चयनित होते थे। प्रशासनिक पद पर प्रशासनिक पत्र जो था मात्र वंशानुगत ही न, ही नहीं होते थे, बल्कि प्रायः कई कार्यालय संयुक्त रूप से एक ही व्यक्ति द्वारा संचालित होते थे। जैसे इलाहाबाद स्थित समुद्रगुप्त के आलेख का हमें के रचयिता हरिसेन का उल्लेख महादंडनायक युद्ध एवं तथा शक्ति मंत्री के रूप में प्राप्त होता है। उच्च अधिकारियों का चयन शासक स्वयं करता था, किंतु पद वंशानुगत होने से प्रशासन पर शाही शाही नियंत्रण दुर्बल हो गया था।
गुप्त काल में भूकरों में व्यापक वृद्धि हुई। भूकर अर्थात बलि कुल उत्पादन का ए, एक बटा चार से एक बटा छः हिस्सा तक भिन्न होता था। गुप्त काल में हमें आलेख से दो नए कृषि कृषि करों का भी आभास होता है। ये थे उप उपकरी उप उपरिकर तथा उद्रम। तथापि उनका यथार्थ स्वरूप स्पष्ट नहीं है। साथ ही कृषक वर्ग को सामंतों की आवश्यकताओं को भी पूर्ण करना होता था। उन्हें गाँव से शाही सैन्य बल को भोजन भी कराना होता था, जिस गाँव में से वो गुजरते थे। ग्रामवासी ग्रामवासियों से बेगार कार्य भी लिया जाता था। अपने पिछले समय की तुलना में गुप्तकाल की न्यायिक व्यवस्था अत्यधिक उन्नत थी। अपने से पहले के समय में हम देखें तो प्रथम पहली बार दीवानी तथा आपराधिक विधि नियमों का स्पष्ट वर्गीकरण हुआ। विभिन्न प्रकार की संपत्तियों से संबंधित विवाद दीवानी कानून के अंतर्गत आए। उत्तराधिकार से संबंधित विस्तृत नियमों की रचना इस युग में हुई। चोरी तथा व्यभिचार आपराधिक न्याय विधान के अंतर्गत आए। राजा ने नियमों का को मजबूत बनाया तथा ब्राह्मणों की सहायता से विषयों का निरा, निराकरण किया। कारीगरों तथा व्यापारियों के संगठन स्वनिर्मित नियमों द्वारा नियंत्रित होते थे। हर्षवर्धन ने इसी पद्धति पर अपने साम्राज्य का संचालन किया, किंतु उसके शासनकाल में प्रशासन में विकेंद्रीकरण की नीति में प्रगति हुई तथा सामंत जागीरों की संख्या में भी वृद्धि हुई। हर्षवर्धन के शासनकाल में अधिकारी तथा धार्मिक व्यक्ति को भूमि के रूप में भुगतान किया जाता था। इसने जो थी सामंती प्रथा को प्रोत्साहन दिया, जो कि हर्ष हर्ष के बाद जो है कि हर्ष के बाद के समय में असाधारण असाधारण रूप से विकसित हुई। हर्षवर्धन के शासनकाल में कानून, न्याय एवं दंड व्यवस्था उतनी प्रभावी प्रतीत नहीं होती थी। भारत में अपनी यात्रा के दौरान हम देखते हैं कि जो हुएन सैंग थे, उन्होंने बताया कि उनको जो है दो बार मतलब चोरी का मतलब उनको दो बार उनको लूटा गया, उन उनके साथ जो है उनको चोरी की गई। तो ये जबकि हम देखते हैं कि गुप्त काल के जो यात्री फाह्यान थे, उन्होंने किसी भी प्रकार से इस तरह की ऐसी कठिनाई का उल्लेख अपने उसमें ट्रैवल अकाउंट में नहीं लिखा है। तो इससे यही होता है कि बाद में चीज़ें जो हैं थोड़ी सी आ, मतलब बदलने लगी थी, व्यवस्था में थोड़ी सी आ, कमी आने लगी थी, ये हम कह सकते हैं। अगर हम उस समय के समाज की बात करें कि समाज कैसा था, तो सुप्रीमेसी उस समय ब्राह्मण की जो थी बहुत सुप्रीमेसी बढ़ गई थी और एक आ, मतलब ये था गुप्त काल के समाज का ताना बाना एक परिवर्तन के दौर से गुजर रहा था। ब्राह्मणों की जो थी सर्वोच्चता में वृद्धि हो गई थी, जिन्हें न सिर्फ़ शासकों से बल्कि साधारण जनता से भी दान के रूप में भूखंडों की प्राप्ति हो रही थी। भूखंड उन्हें प्रबंध के अधिकार तथा करों में छूट के सहित प्राप्त होते थे। अतः भूस्वामी ब्राह्मणों के नए वर्ग का निर्माण हुआ। शासक का समर्थन प्राप्त होने की वजह से उनमें किसानों के शोषण की प्रवृत्ति को जन्म जन्म लिया। क्योंकि शासक का उन्हें समर्थन प्राप्त था तो उन्होंने किसानों का शोषण करना शुरू किया। इस युग में हम जातियों में भी वृद्धि पाते हैं। सुदूर सुदूर तथा हम कहेंगे विभिन्न क्षेत्रों में ब्राह्मणवादी सभ्यता के विस्तार के परिणाम स्वरूप बड़ी संख्या में आदिवासी जनजाति तथा कुछ विदेशी आक्रमणकारी जैसे हूण वंश है, वर्ण व्यवस्था मतलब इस तरह के वर्ण व्यवस्था के अंतर्गत ब्राह्मणवादी सामाजिक व्यवस्था में सम्मिलित हो गए। जहाँ विदेशी तथा जनजाति के मुखिया क्षत्रिय कहलाए, वहीं असाधारण जनजातियों को शूद्रों की स्थिति प्राप्त हुई। हम कुछ कह सकते हैं कि कुछ हद तक शूद्रों की स्थिति में हम इस युग में कुछ सुधार भी हमें दिखलाई देते हैं। जैसे कि सुधारों की हम बात करें तो जैसे कि उन्हें महाकाव्य तथा पुराणों सुनने की अनुमति मिल गई। पहले ऐसी अनुमति नहीं थी। अब वे घरेलू कर्मकांडों को भी कर सकते थे। जो हम कहेंगे कि इससे पहले इस समय, इस काल से पहले जो उन पर प्रतिबंधित थे उनके लिए वो वो नहीं कर सकते थे। सातवीं शताब्दी में ह्वेनसांग ने शूद्रों को कृषक तथा वैश्यों को व्यापारी कहा। मतलब हुंग सा हुंगसांग जो आए थे बाहर के ट्रैवलर, उन्होंने कहा कि उन्होंने शूद्रों को कृषक के रूप में देखा और वैश्यों को जो है व्यापारी कहा। शूद्र तथा अस्पृश्यों के मध्य भी अंतर किया गया। अस्पृश्यों को समाज में शूद्रों से भी नीचा स्थान प्राप्त था। अस्पृश्यों को चंडाल कहा गया। आ, उनका निवास जो था गाँव से बाहर होता था। तथा वे उनका काम जो था नाली साफ करना, कसाईगिरी, ऐसे काम उनका उनका कार्य जो था ये कार्य करना थे। चीनी यात्री जो फाह्यान था वो के अनुसार जब वो जिल जिलों अथवा व्यापारिक केंद्रों में प्रवेश करते थे तो तब ये लोग क्या करते थे कि अपने आने की घोषणा लकड़ी के टुकड़ों को बजाकर करते थे, ताकि जो वहाँ अंदर जो लोग हैं वो ख़बरदार हो जाएँ कि जिससे उन, ऐसा माना जाता था उस समय कि अगर कोई स्पर्श कोई हमें छू लेगा तो हम हम जो है भ्रष्ट हो जाएँगे। तो इसलिए वो अपने आने की सूचना पहले से दे देते थे कि किस किसी तरह की किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो। दासों का संदर्भ भी समकालीन धर्मशास्त्रों में हमें मिलता है। नारद के अनुसार पंद्रह प्रकार के दास हुआ करते थे। उनमें मुख्य जो थे वो गृह कार्य के हेतु थे, जिनका काम होता था सफ़ाई करना, झाड़ू लगाना, इस तरह के दास थे। युद्ध के कैदी, कर्जदार दास भी होते थे और दास की दास माँ की कोख से जन्म लेने वाले लोग भी दा, दासी समझे जाते थे। गुप्त काल में अगर हम स्त्रियों की बात करें तो सामाजिक देखें तो उनकी स्थिति भी ठीक नहीं थी।
स्त्रियों की अधीनता का मुख्य जो रीज़न था वो था कि पुरुष वो पूरी तरह से पुरुषों पर निर्भर करती थी और संपत्ति जो थी पैतृक रूप में पाने का अधिकार महिला को नहीं था। हम ये कह सकते हैं कि महिला को प्रॉपर्टी राइट नहीं थे अपने अपने पेरेंट्स की प्रॉपर्टी में कि उनको कुछ संपत्ति का अधिकार उनको नहीं दिया गया था उस समय में। लेकिन उनके लिए जो था स्त्री स्त्री धन था, उसका मतलब था कि जो विवाह के समय उन, उन्हें जो उपहार दिए जाते थे, जो उन्हें मिलते थे, उसका उनको पूरा अधिकार था। कला में स्त्रियों का मुक्त चित्रण समाज में पर्दा प्रथा न होने का संकेत करता है आ, करता है। आ, सती प्रथा का भी अस्तित्व अवश्य मिलता था। मध्य प्रदेश के ऐरान में अंकित एक उल्लेख जो 510 सन का है में सत में प्रथम सती प्रथा का प्रमाण मिलता है। बाणभट्ट के हर्षचरित में रानी अपने पति प्रभाकर वर्धन की मृत्यु पर सती हो जाती है। यहाँ तक कि हम देखते हैं कि जो हर्षवर्धन है, उनकी जो बहन है उनको भी जो है सती प्रथा का पालन करना, करने करने जा रही थी जब हर्षवर्धन ने उनकी जान बचाई। तो हमें सती प्रथा का भी हमें उस समय एक रेफरेंसेस मिलते हैं। महिलाओं की स्थिति उस टाइम भी ठीक नहीं थी और बाद में हम देखते हैं कि किस तरह से मतलब जो है चीज़ें सती प्रथा और ये सब आगे बढ़ती चली जाती है। तो ये चीज़ें हमें आगे भी देखने को मिलती हैं। अब हम उनकी अर्थव्यवस्था की बात करें कि उस समय अर्थव्यवस्था कैसी थी। चौथी शताब्दी में से आठवीं शताब्दी का काल जो है एक महान कृषि विस्तार युग का काल था, युग का विस्तार का युग था। भूमि का बड़ा क्षेत्र पर जुताई प्रारंभ हुई तथा उच्च पर, उच्च परिणाम प्राप्त हुए। अच्छे खेती करने के लिए उसमें बहुत सारे उत्पादन की जो तरीके थे उनमें सुधार किए गए। इन सुधारों का एक मुख्य कारण जो था ब्राह्मणों तथा गैर धार्मिक कार्मिक कार्मिकों को विभिन्न क्षेत्रों में भूमि दान करने की परंपरा रही। इसने बिना काम करने वाली भूमि को ही कृषि के योग्य बना दिया। लौह वाले हल, गोबर की खाद, सिंचाई तथा पिछड़े क्षेत्रों में पशुधन पशुधन संरक्षण ने ग्रामीण संपन्नता में अधिक सहयोग दिया। हम ये देखते हैं कि उसके बाद भी कि कर्ज से जो पीड़ित किसानों को इससे कोई लाभ नहीं हुआ। गुप्त तथा गुप्त गुप्तोत्तर युग में व्यापार तथा वाणिज्य के क्षेत्र में पतन हुआ। सन 550 तक भारत के पूर्वी रोम साम्राज्य के साथ व्यापारिक संबंध थे, जब भारत मसालों और तथा रेशम का निर्यात करता था। छठी शताब्दी के लगभग रोम नागरिकों ने रेशम के धागे बुनने की कला को सीख लिया। इस विशेष वस्तु के उत्पादन क्षेत्र में विदेशी व्यापार को इससे काफ़ी ठेस पहुँची। हूणों द्वारा उत्तर पश्चिमी मार्ग पर अवरोध उत्पन्न करना भी इस इस व्यापार के पतन के घटकों में से एक घटक रहा, जिसकी वजह से व्यापार में पतन, व्यापार का पतन हुआ। भारत में इसकी क्षतिपूर्ति दक्षिण पूर्वी एशिया के साथ वाणिज्य संबंध बनाकर करनी करनी चाहिए, किंतु इससे भी अर्थव्यवस्था को को पुनर्जीवित नहीं कर सके।
निम्न व्यापार ने देश में सोने एवं चांदी की आपूर्ति पर भी असर डाला। इसका प्रमाण गुप्त काल के जो बाद में स्वर्ण की कम, सोने की कमी से मिलता है। गुप्त शासकों द्वारा बड़ी संख्या में स्वर्ण मुद्राएँ जो है प्रचलन में लाई गई थी, जिन्हें दिना, दिनार कहते थे। किंतु चंद्रगुप्त द्वितीय के पश्चात हर गुप्त शासक के शासनकाल में स्वर्ण मुद्राओं में सोने की तुलना में मिश्र धातु की अधिकता रही। गुप्त वंश के उपरांत कुछ ही वंशों के समकालीन सिक्के प्राप्त हुए। सिक्कों की अनुपलब्धता से ये भी समझा जा सकता है कि आ, हम जो उनकी सिक्के कम मिले तो उससे हम ये भी समझ सकते हैं कि उस समय में जो है आ, मतलब उनका अर्थव्यवस्था उस तरह से विकसित नहीं थी। अब हम बात करेंगे लिटरेचर पर, उस समय के साहित्य पर। बड़ी संख्या में धार्मिक तथा अन्य साहित्य की रचना इस काल में हुई। सबसे बड़े जो महाकाव्य थे रामायण और महाभारत, दोनों महाकाव्य चौथी सदी में, चौदहवीं शताब्दी में पूरे हुए। दोनों ही महाकाव्यों की विषय वस्तु में जो थी अधर्म पर धर्म की विजय दिखाई गई है। राम तथा कृष्ण दोनों ही भगवान विष्णु के अवतार माने गए हैं। गुप्त काल से साहित्य में पुराणों का सृजन प्रारंभ हुआ। इन रचनाओं में हिंदू देवी देवताओं की कहानियाँ तथा व्रत एवं कर्मकांड और तीर्थ यात्रा द्वारा उन्हें प्रसन्न करने के तरीकों का विवरण है। इस काल में सृजित मुख्य जो पुराण थे वो थे विष्णु पुराण, वायु पुराण, मत्स्य पुराण। शिव की आराधना के लिए शिव पुराण की रचना भी हुई। वहीं विष्णु के विभिन्न अवतारों का महिमा मंडन बारह पुराण, वामन पुराण तथा नरसिम्हा पुराण में मिलता है। ये साधारण जन के लिए लिखे गए थे। गुप्त काल में कुछ विधि विषयक पुस्तकें स्मृति भी लिखी गई हैं। इनमें से नारद स्मृति सामान्य सामाजिक तथा आर्थिक नियमों तथा नियमावली पर प्रकाश डालती है। गुप्तकालीन साहित्य की भाषा अगर हम कहें तो संस्कृत थी। संस्कृत के महानतम कवि उस समय कालिदास थे। पांचवीं शताब्दी में चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार के मुख्य रत्न थे। उनके साहित्यकार की साहित्य कार्य बहुत ही लोकप्रिय थे तथा कई यूरोपीय भाषाओं में उनका अनुवाद भी हुआ। उनकी कालिदास की अगर हम कुछ चर्चित रचनाओं के बारे में बात करें तो मेघदूत है, अभिज्ञान शकुंतलम है, रघुवंश है, कुमार संभव है, ऋतुसंहार है, ये इनकी बहुत प्रसिद्ध रचनाएँ हैं। कालिदास की रचनाओं में मुख्य आकर्षक जो था उच्च कुल के पात्रों द्वारा संस्कृत के प्रयोग तथा साधारण लोगों द्वारा प्राकृत भाषा के प्रयोग रहा। इस युग को अन्य चर्चित लेखक जो थे शूद्रक, जिन्होंने मृच्छकटिकम तथा विशाखदत्त, जिन्होंने मुद्रा राक्षस की रचना की। सातवीं शताब्दी में हर्षवर्धन के दरबारी कवि ने अपने संरक्षक प्रशंसक की प्रशंसा करते हुए हर्षचरित का सर्जन किया। अधिक अलंकृत भाषा में लिखी गई यह रचना बाद के लेखकों के लिए एक उदाहरण बन गई। हर्षवर्धन के शासन काल के प्रारंभिक इतिहास की जानकारी इसी पुस्तक से हमें प्राप्त होती है। उसके द्वारा लिखित अन्य रचना अगर हम देखें तो वो कादम्बरी है। हर्षवर्धन को अगर हम देखें तो वो स्वयं भी एक साहित्यिक सम्राट था। ऐसा कहा जाता है कि उसने तीन नाटक लिखे थे।
एक प्रियदर्शिका, नाग, नागानंद तथा रत्नावली। दक्षिण भारत में सन 550 से लेकर सात सौ पचहत्तर, सात सौ पचास तक तमिल में भक्ति साहित्य का सृजन हुआ। अपने अपने देवताओं की प्रार्थना में वैष्णव संतों यानी कि जो अलवर तथा शैव संतों यानी कि नयन नयन ने गीतों का सृजन किया। अलवर संतों ने सर्वाधिक चर्चित संत एक महिला अंदल थी। वैष्णव भजनों को बाद में नलयेरा प्रबंधन एवं शैव भजनों को देवराम नामक संकलनों से संकलित किया गया था। इसके बाद आ, मतलब आप देखेंगे कि किस तरह का कितना रिच इसका इतिहास मतलब साहित्य था कि किस इतने बड़े महाकाव्य इस समय में लिखे गए थे, महाभारत और रामायण। अब हम बात करेंगे आर्ट एंड आर्किटेक्चर पर कि इस समय का वास्तुकला और कला किस प्रकार की थी। प्राचीन भारतीय कला मुख्यतः जो थी हम देखते हैं वो धर्म पर आधारित थी। उस समय प्राचीन भारतीय कला में हम देखें तो कोई भी चीज़, कोई भी वो जो कला है जितनी भी वो धर्म से कहीं ना कहीं इर्द गिर्द घूमती थी। गुप्त काल में भी बौद्ध धर्म ने कला को आश्चर्यजनक आश्चर्यजनक रूप से प्रभावित किया। सुल्तानगंज बिहार में तांबे की बनी विशाल काय प्रतिमा पाई गई। मथुरा एवं सारनाथ में महात्मा बुद्ध की आकर्षक प्रतिमाएँ गढ़ी गईं। गुप्तकालीन बौद्ध कला का सबसे जो परिष्कृत उदाहरण है अजंता की गुफाओं में की गई चित्रकारी। अजंता और अलोरा की गुफाएँ इतनी पुरानी हो गई, लेकिन उसके बावजूद भी आप देखिए जो उनकी कला है वो आज भी आ, मतलब कला का नमूना है। उनमें जो कलर हैं वो आज भी हैं, ख़राब नहीं हुए। इतनी पुरानी होने के बावजूद भी उस समय आ, हम इससे अंदाज़ा ये लगा सकते हैं कि उस समय किस तरह की टेक्नोलॉजी और किस तरह के कलर जो है यूज़ किए जाते होंगे जो आज तक वो हमें दिखते हैं। महात्मा बुद्ध एवं जातक कहानियों का वर्णन हमें इन चित्रों में मिलता है। उनका पक्का रंग चौदहवीं चौदह शताब्दी उपरांत भी फीका नहीं हुआ है। तो ये एक बहुत बड़ा इस समय का उपलब्धि है। अजंता की गुफाएँ एवं संयुक्त राष्ट्र संघ, अब जो है संयुक्त राष्ट्र संघ संयुक्त राष्ट्र द्वारा विश्व धरोहर स्थलों की सूची में सम्मिलित हो चुकी हैं। गुप्त काल में भी प्रथम बार भवन के आकार के मंदिर निर्माण की शैली उत्तर भारत में विकसित हुई। इन मंदिरों को स्थापत्य कला में नागर के नाम से जाना जाता है। इस प्रकार के दो मंदिर उत्तर प्रदेश के कानपुर में, भितरगांव में तथा झांसी में देवगढ़ में पाए गए हैं, जो क्रम हम कहेंगे ईंटों और पत्थरों द्वारा निर्मित है। इन मंदिरों में विष्णु की प्रतिमाएँ केंद्र में मुख्य रूप देव के रूप में स्थापित हैं। गुप्ता गुप्तकालीन मुद्राएँ भी कला का ही उत्कृष्ट उदाहरण थी। उनकी बनावट सुंदर थी तथा सतर्कता से उन्हें गढ़ा गया था। उन पर शासकों की गतिविधियों का आकर्षक ढंग से चित्रण होता था। जैसे मैंने समुद्रगुप्त की मुद्राओं के बारे में बात की थी। समुद्रगुप्त द्वारा चलाई गई संगीतात्मक स्वर्ण मुद्राओं में उसे वीणा बजाते हुए दिखाया जाता है। इस चित्र में संगीत के प्रति उसका आकर्षण भी दिखाई देता है। जैसा कि हमने पहले भी बात किया कि कि उसको एक मुद्रा में वीणा बना वीणा बजाते हुए दिखाया गया, उसके पोस्चर पे बात की गई है।
भारतीय प्रायद्वीप में शिव तथा विष्णु की आराधना लोकप्रिय हो रही हो रही थी। इन देवताओं की प्रतिमाओं को स्थापित करने के लिए सातवीं तथा आठवीं शताब्दी में पल्लव शासकों ने पत्थरों के मंदिरों का निर्माण कराया। सर्वाधिक प्रसिद्ध मंदिर जो था वो सात रथ मंदिर, प्रत्येक मंदिर पत्थर के ठोस टुकड़े पर बना हुआ था। ये चेन्नई से पैंसठ किलोमीटर दूर महाबलीपुरम में स्थित है एवं इसका <clears throat> निर्माण <coughs> राजा नरसिंह वर्मन ने कराया था। पल्लवों के शासन में सर्वाधिक उल्लेखनीय मंदिर जो है आठवीं शताब्दी के कैलाशनाथ मंदिर है। वातापी के चालुक्य भी मंदिर निर्माण के में पीछे नहीं रहे तथा उन्होंने ऐहोल, बदामी तथा बहुत सारे उन्होंने मंदिर बनवाए। सातवीं आठवीं शताब्दी के बाद हम देखते हैं कि दस मंदिरों का उन्होंने निर्माण कराया। विरूपाक्ष मंदिर का भी मंदिरों की की दक्षिण भारत की स्थापत्य कला को द्रविड़ कला के नाम से जाना जाता है। एक नागर कला, एक द्रविड़ कला। तो वक्त की कमी है और इसमें अभी हम आगे इसके उस समय के रिलीजन पर भी हम चर्चा कर सकते थे कि उस समय किस तरह का धर्म लोग मानते थे, लेकिन वक्त की कमी है। अगले प्रोग्राम में हम इसको पूरा करने की कोशिश करेंगे और आशा करते हैं कि आप लोगों को ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। धन्यवाद।